नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का मेंस फोकस डिस्कशन में, जिसमें हम डिस्कस कर रहे थे Internal Security. Internal Security के जो जो मुद्दे हैं उसमें से अभी तक हम टेररिज्म को डिस्कस कर चुके थे कि भारत में आतंकवाद का क्या मुद्दा है। इसके अंदर हमने कश्मीर इशू को भी पढ़ा था कि कश्मीर के में मिलिटेंसी और आतंकवाद क्यों आ रहा है, ये मुद्दा देखा हमने। फिर 26/11 का जो अटैक हुआ था वो देखा हमने। उसके बाद गवर्नमेंट ने क्या-क्या चेंजेस किए हैं वो सारी चीज़ें हमने पढ़ी थी। इसके अलावा हमने देखा कि आतंकवाद का अगर कोई मुद्दा है तो उसके लिए गवर्नमेंट को कौन-कौन सी काउंटर स्ट्रेटजीज अपनानी चाहिए, वो हमने वे अहेड आप आंसर में जिसको लिख सकते हो वो हमने देखा। यहाँ पे कौन-कौन सी स्ट्रेटजीज गवर्नमेंट ने ऑटोमेटिकली एडॉप्ट की है, कब, आपके 26/11 का अटैक होने के बाद। आतंकवाद के हमने टाइप देखे, हमने ये देखा गुड टेररिज्म बैड टेररिज्म क्या होता है। यूएन में जो इंडिया मांग कर रहा है टेररिज्म की एक डेफिनेशन बनाने के लिए, साथ में टेररिज्म के लिए कन्वेंशन बनाने के लिए, तो उसको हमने डिस्कस किया हुआ था। और टेररिज्म किस तरीके से हमारे लिए एक सिक्योरिटी चैलेंज है, ये हमने सारी चीज़ें देखी थी। बाकायदा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखी हमने, अलग-अलग जो टेरर अटैक हुए हमारे यहाँ पे, जैसे प्लेन का हाईजैक होना या फिर पार्लियामेंट पे अटैक या 26/11 का अटैक, या उसके बाद उरी, पठानकोट, कोई सा भी एग्जाम्पल लो, हमने इन सबको डिस्कशन किया। फिर इसके अलावा कुछ जो इम्पोर्टेंट टेररिस्ट ग्रुप्स हैं जो इंडिया में हाईली एक्टिव हैं, जैसे लश्कर ए तोयबा, जैश ए मोहम्मद, सिम्मी हो गया, इसको पूरे तरीके से ख़त्म कर दिया गया है। और सिम्मी के बाद हमने इंडियन मुजाहिदीन, तो इनके बारे में पढ़ा था, अलकायदा, और फिर इसके बाद तालिबान भी हमने थोड़ा बहुत देखा। और साथ ही जो सिम्मी और इंडियन मुजाहिदीन, इनके अटैक की वजह से जो एक राइट विंग टेररिज्म खड़ा हुआ या राइट विंग एक्सट्रीमिज्म जो खड़ा हुआ, उसके बारे में हमने देखा, उसने कौन-कौन से कराए थे। तो जैसे आपका समझौता ट्रेन ब्लास्ट हो गया, समझौता एक्सप्रेस ट्रेन का ब्लास्ट हो गया, इसके बाद हैदराबाद मस्जिद ब्लास्ट हो गया, अजमेर शरीफ में जो ब्लास्ट हुआ था वो हमने देखा था। तो इस तरीके से कि राइट विंग ने क्यों ये ब्लास्ट कराए गए थे, इन सारी चीज़ों को हमने अपने लेक्चर्स में पिछले वाले में देख लिया है। ठीक है, अब आगे बढ़ेंगे हम आज के हमारे टॉपिक्स की तरफ Internal Security में, जो कि है ऑर्गेनाइज्ड क्राइम। ठीक है, तो अगला टॉपिक रहेगा आपका ऑर्गेनाइज्ड क्राइम, और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में ही एक और आपका लिंक करके हम एक और टॉपिक पढ़ेंगे, इकोनॉमिक ऑफेंसेस। ठीक है, क्योंकि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम का मेन मकसद क्या होता है, कमर्शियल बेनिफिट। ठीक है, पैसों के लिए इसको किया जाता है।
तो हम इकोनॉमिक ऑफेंसेस पढ़ेंगे कि इकोनॉमिक नेचर के क्राइम कौन-कौन से हैं। तो आज और कल इन दो क्लासेस में हम यही चीज़ें पढ़ने वाले हैं कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम क्या है, किस तरीके से इंडिया में कंडक्ट किए जाते हैं, मेजर प्लेयर कौन है, कौन-कौन से टाइप्स हैं ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के, काउंटर strategy क्या होनी चाहिए, कि इसको हम काउंटर कैसे कर सकते हैं। इन सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अनअकैडमी प्लस का अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हो तो क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। रियल टाइम इंटरेक्शन होता है आपका टीचर के साथ, जो भी डाउट्स क्वेरीज वगैरह हो वो आप लाइव क्लास में ही टीचर के साथ क्लियर कर सकते हो, तो रियल टाइम इंटरेक्शन है। किसी भी कैटेगरी में आपको एक सब्सक्रिप्शन लेना होता है और उस कैटेगरी का आपको अनलिमिटेड एक्सेस दिया जाता है। तो सब्सक्रिप्शन आपने एक लिया है और अनलिमिटेड एक्सेस है। एग्जाम्पल के तौर पे आपने UPSC कैटेगरी में अगर सब्सक्रिप्शन लिया तो UPSC में जितने भी एजुकेटर्स पढ़ा रहे हैं आप उन सारे एजुकेटर्स से पढ़ सकते हो। तो ये यहाँ पे सबसे बड़ी हेल्प होती है आपको। अलग-अलग एजुकेटर के लिए अलग-अलग सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, कैटेगरी वाइज सब्सक्रिप्शन लेने हैं। कस्टमाइज मेंटरशिप है, जो भी एजुकेटर फिर आपको अच्छा लग रहा है पूरे एजुकेटर की लिस्ट में आप उससे जाके पढ़ सकते हो। इंडिविजुअल अटेंशन पे फोकस किया जाता है, हर एक एस्पिरेंट्स के डाउट्स, क्वेरीज, एग्जाम रिलेटेड जो डाउट रहेंगे, टॉपिक syllabus रिलेटेड जो डाउट्स हैं, हम उन सबको सॉल्व करते हैं। तो ये आपको एक यहाँ पे बेनिफिट मिलता है। नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं आपको पीडीएफ फॉर्मेट में, ठीक है। अगर आप देखो तो जो हमारी स्पेशल क्लासेस होती हैं, यूट्यूब क्लासेस होती हैं, उस पर इतने ज़्यादा नोट्स की अवेलेबिलिटी नहीं होती है या कॉम्प्रीहेंसिव नेचर के नोट्स होते हैं। जबकि यहाँ पे अगर हम बात करें प्लस में आपको जो नोट्स मिलेंगे ये एकदम डिटेल्ड नोट्स हैं जो आपके प्रीलिम्स और मेंस दोनों में आपको हेल्प करने वाले हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट फीचर आपको दिया जाता है अनअकैडमी प्लस के साथ। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में आप क्लासेस देख सकते हो, जो भी आपको कन्वीनियंट लग रहा है, जिसमें भी आप कंफर्टेबल हो उसमें जाके आप क्लासेस देखें। स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज हैं, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों लेवल की हम तैयारी कराएंगे आपको। इसके साथ ही अगर आप मेंस की तैयारी करते हो तो उसके लिए भी हम सेपरेट कोर्सेज चलाते हैं, जीएस अलग पढ़ाते हैं आपको और ऑप्शनल्स की तैयारी अलग करा रहे हैं। तो ये एक बड़ा फ़ायदा मिलता है आपको अनअकैडमी प्लस पर। टेस्ट सीरीज़ और क्विज का ऑप्शन दिया जाता है कि आपने जो कुछ भी पढ़ा हुआ है किसी भी एजुकेटर से, आपको समझ में आया है, आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पा रहे हो या नहीं, इस चीज़ के लिए हमने टेस्ट सीरीज़ और क्विज भी दी है ताकि आप अपना एक एनालिसिस कर सको। तो एनालिसिस पार्ट के लिए आपको टेस्ट सीरीज़ और क्विज भी दी जाती है। साथ में डाउट क्लियरिंग सेशंस हैं, किसी भी कारण से अगर आपके मन में कोई डाउट रह गया है, लाइव क्लास में आप नहीं पूछ पाए हो, जो टॉपिक पढ़ाया जा रहा है उस टाइम पे आप नहीं पूछ पाए हो, या टॉपिक पढ़ने के बाद बाद में आपको उस टॉपिक से कोई डाउट निकल रहा है, तो अलग से ये सेशंस कंडक्ट कराए हैं हमने आपके लिए, जिसमें आप अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो। ये सारे फ़ायदे कहाँ मिलेंगे? केवल और केवल अनअकैडमी प्लस पर। तो जल्दी से अनअकैडमी प्लस को ज्वाइन करें इन सारे फ़ायदों को उठाने के लिए। ज्वाइन करते टाइम आपको एक और फ़ायदा देंगे हम, वो क्या है, जैसे ही आप ये प्रमोशनल कोड अप्लाई करोगे S Giri S G I R I, तो इंस्टेंट आपको यहाँ पे 10% का डिस्काउंट मिलेगा। तो इस 10% डिस्काउंट का फ़ायदा उठाएं और ये रेफरल कोड अप्लाई करें। इसके साथ ही एक और न्यूज़ है या एक और अपडेट है आपके लिए, अनअकैडमी पे जो भी स्पेशल क्लासेस चलती है, जिनको हम फ्री क्लासेस के नाम से भी जानते हैं, तो अब इन क्लासेस को भी अनलॉक करने के लिए आपको इस रेफरल कोड को लगाना पड़ेगा, जो कि है S Giri S G I R I. जैसे ही आप ये रेफरल कोड लगाओगे ये क्लासेस अनलॉक हो जाएंगी, ठीक है। तो अब आप स्पेशल क्लासेस को भी इस कोड के माध्यम से अनलॉक करके देख सकते हो, कोई भी चार्जेस नहीं रहेंगे इसके। फ्री क्लासेस जो है बस आपको ये कोड अप्लाई करना पड़ेगा। तो आप इस कोड को अप्लाई करें जितना ज़्यादा हो सके, किसी भी कैटेगरी में आप कोड को अप्लाई कर सकते हो। UPSC, SSC, banking, NET, JEE, किसी भी कैटेगरी में इस कोड को अप्लाई कर सकते हो। 10% डिस्काउंट मिलेगा, हर एक जगह पे एप्लीकेबल रहेगा। तो इस कोड का जितना ज़्यादा आप यूज़ कर सकें उतना यूज़ करें। अनअकैडमी पर ये मेरी क्लास टाइमिंग्स है, रोज़ सुबह 11 बजे पढ़ा रहा हूँ मैं फ़िलासफ़ी ऑप्शनल, और दोपहर में 3 बजे मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ एथिक्स की नई सीरीज़, जो कि 28, 29 या फिर फर्स्ट ऑफ दिसंबर से हम स्टार्ट करेंगे। इसमें हम पूरा एथिक्स का डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो जो भी मेंस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, या फिर जो 2021, 22, 23 किसी की भी तैयारी कर रहे हैं उन सारे बच्चों के लिए ये एथिक्स को बिल्कुल बेसिक लेवल से हम समझेंगे। तो जिस किसी को भी एथिक्स पढ़नी हो वो 3 बजे मेरे साथ जुड़ सकता है, और जिसको फ़िलॉसफी ऑप्शनल पढ़ना हो वो रोज़ सुबह 11 बजे मेरे साथ जुड़ सकता है। कहाँ पर? तो ये अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे हम जुड़ सकते हैं। सेकंड, जो बच्चे भी मेरे से करंट अफेयर पढ़ना चाह रहे हैं तो वो रोज़ सुबह 9:45 AM पे, जिसको हम पौने दस भी बोलते हैं, तो आप रोज़ सुबह पौने दस पे आ सकते हो ऑनलाइन। कहाँ पे? तो wifistudy UPSC प्लेटफॉर्म पर। यूट्यूब पर जैसे ही आप सर्च करोगे wifistudy UPSC, आपको ऊपर ही ये चैनल दिख जाएगा, इसको सब्सक्राइब करें और 9:45 पे आप आएँ और इस वीडियो को देखें जिसमें हम पूरा prelim focus current affair discuss करते हैं, प्रीलिम्स में आपसे क्या पूछा जा सकता है। शाम को छः बजे हम डिस्कस कर रहे हैं Internal Security, जो क्लास आप अभी देख रहे हो तो ये है Internal Security की क्लास, दस बारह लेक्चर की ये क्लास होने वाली है जिसमें सिक्योरिटी रिलेटेड जो भी मुद्दे हैं, हमारी Internal Security के क्या-क्या चैलेंजेस हैं, उन सारे मुद्दों को हम यहाँ पे देख रहे हैं। तो रोज़ शाम को छः बजे आप ये क्लासेस देख सकते हो। तो ये मेरी अनअकैडमी और यूट्यूब पे कुछ क्लासेस हैं जिनके थ्रू आप मुझे फॉलो कर सकते हो। साथ ही आप क्या करें, यहाँ पे wifistudy UPSC channel को सब्सक्राइब करें, क्योंकि जब भी मैं नई क्लासेस लेके आऊँगा, कोई भी नई अपडेट आती है तो वो इस चैनल के सब्सक्रिप्शन से आपको मिल जाएगी। अनअकैडमी पर जाके आप मेरा नाम सर्च करें Shubham Giri, जैसे ही आप नाम सर्च करेंगे Shubham Giri, आपको मेरा प्रोफाइल दिखेगा। प्रोफाइल पे जाके मुझे फॉलो करें। जैसे ही आप मुझे फॉलो करेंगे तो क्या होगा, जो भी मैं अपडेट डाल रहा हूँ वो सारी updates, जो भी क्लासेस मैं बना रहा हूँ वो सारी क्लासेस की updates आपको यहाँ पे मिलती रहेगी। तो जल्दी से जाके मुझे अनअकैडमी पे फॉलो करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें। बाकी जितने लोग भी अभी ऑनलाइन हैं, सबसे पहले वीडियो लाइक करो, अगर अभी तक आपने लाइक नहीं की है तो लाइक करो। जितने आपके दोस्त हैं, जो भी आपके व्हाट्सअप ग्रुप्स हैं, टेलीग्राम ग्रुप है, अलग-अलग जिन प्लेटफॉर्म्स पे आप जुड़े हो सोशल मीडिया में, सारे जगह इस वीडियो को शेयर करो ताकि और बच्चे भी इसका बेनिफिट उठा सकें। शेयर करो जितना ज़्यादा हो सके, नॉलेज बांटने से ही बढ़ती है तो बांटो इसको जितना ज़्यादा हो सके। और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करो। डाउट्स किसी भी टाइप के कोई भी आपको होते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या पुरानी किसी वीडियो से रिलेटेड, तो कमेंट सेक्शन में जाके आप उन डाउट्स को पोस्ट कर दिया करें, नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस कर लिया करेंगे, ठीक है। तो आप कमेंट में डाउट्स पूछ सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक जो कि है ऑर्गेनाइज्ड क्राइम से रिलेटेड, ठीक है। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम मतलब क्या हो गया, ऑर्गेनाइज्ड मतलब हो गया व्यवस्थित, ठीक है, कि जो बिल्कुल प्लान्ड क्राइम हो रहा है, ठीक है, प्लान्ड क्राइम एक्टिविटीज़ हो रही हैं, उसको हमने बोला ऑर्गेनाइज्ड क्राइम। तो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम क्या होगा, ये एक टाइप की इलीगल एक्टिविटीज़ होंगी, ठीक है, जो लीगल नेचर में नहीं होंगी, कानून के खिलाफ जाके इन एक्टिविटीज़ को कराया जा रहा है, तो ऐसी एक्टिविटीज़ को हम क्या बोलेंगे, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम, या ऐसी एक्टिविटीज़ को हम बोलेंगे इलीगल एक्टिविटीज़। अब इस इलीगल एक्टिविटीज़ को करने के लिए आप सोर्स कौन सा अपनाते हो, मीन्स कौन से होते हैं, तो जनरली इसमें सहारा लिया जाता है करप्शन का, ठीक है, कि जो ऑफिसर्स हैं, जो यहाँ पे फो यहाँ पे जो भी अथॉरिटी है जो इसको चेक कर रही है, जैसे सपोज अगर आप मनी लॉन्ड्रिंग है, ठीक है, जैसे मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, तो इसमें क्या हो रहा है यहाँ पे कि जो ईडी ऑफिशियल्स हैं उसमें आपने किसी को ब्राइब दे दी, घूस दे दी, और फिर वो आपके खिलाफ चेकिंग नहीं कर रहे हैं, तो पहला इसमें सबसे हैवी यूज़ होता है करप्शन का।
अब करप्शन से अगर बात नहीं बनती है और यहाँ पे क्या हो रहा है कि किसी को लॉसेज हो रहे हैं कमर्शियली, तो फिर ये रास्ता अपनाते हैं किसका, वॉयलेंस का, ठीक है। तो फिर ये वॉयलेंस का रास्ता अपनाते हैं, अटैक वगैरह कराए जाते हैं इनके द्वारा। तो इलीगल एक्टिविटीज़ में जनरली किसका, करप्शन का सहारा लिया जाता है या दूसरे तरीके अपनाए जाते हैं। वॉयलेंस लास्ट रिजॉर्ट है कि जब बिल्कुल ही काम नहीं हो पा रहा है तब जाके ये वॉयलेंस करेंगे। और इन सब में इनका मकसद क्या है, अपना कमर्शियल गोल अचीव करना। मतलब एट दी एंड इनको पैसों से मतलब है कि बस पैसे इनके पास आने चाहिए, बेनिफिट होना चाहिए इस चीज़ से। तो कमर्शियल गोल इनका सबसे मेन मकसद है, इसके लिए ये क्राइम कंडक्ट किए जाते हैं। तो ये कैसा है, इलीगल एक्टिविटीज़ है, करप्शन या वॉयलेंस का यूज़ किया जा रहा है अपने कमर्शियल गोल अचीव करने को। इसको हमने क्या बोला, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की अगर हम बात करें तो इसमें सबसे मेन मोटिव या एम क्या है, तो मोटिव है आपका पैसा कमाना, ठीक है। कमर्शियल बेनिफिट या कमर्शियल इंटरेस्ट के लिए ये क्राइम कमिट किए जाते हैं कि जिसमें पैसे का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, बस उसी के लिए ये क्राइम कमिट किए जा रहे हैं। इसमें ऐसा नहीं है कि लोगों के मन में आपको डर फैलाना हो, पैनिक क्रिएट करना हो सोसाइटी में, किसी गवर्नमेंट को हटाना हो, ये कोई मोटिव नहीं। अल्टीमेट मोटिव क्या है कि यहाँ पे पर्सनल गेन के लिए या अपनी कंपनी के गेन के लिए आपको क्या करना है, बस पैसे कमाना है। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को हम क्या बोलेंगे, तो जनरली ऐसे क्राइम, ठीक है, जो कमर्शियल नेचर के और कितने मिनिमम दो या तीन लोगों के एक ग्रुप द्वारा किए गए हों, और ऐसा नहीं कि एक बार लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम में ये करते आ रहे हो, ठीक है। जैसे मान लो ड्रग्स की स्मगलिंग है, तो आज इन्होंने कहीं पे ड्रग्स बेचा, फिर इसका एक पूरा यहाँ पे इन्होंने एक सेटअप बना दिया, तीन चार लोग ऐसे खड़े कर लिए, A person, B person, C person और डी पर्सन, तो ऐसे चार लोग यहाँ पे खड़े कर लिए। अब ये तीन लोगों को यहाँ पे बेच रहा है, ये तीन लोगों को बेच रहा है, ये तीन लोगों को बेच रहा है, ये तीन लोगों को बेच रहा है। और क्या हो रहा है, जैसे अब यहाँ पे कोई पुलिस ऑफिसर है तो इसने उसको घूस खिला दी, यहाँ पे कोई पी वन पुलिस ऑफिसर है, इसने पी टू पुलिस ऑफिसर को घूस खिला दी, इसने पी थ्री को और इसने पी फोर को, और फ्रीली यहाँ पे ये व्यवस्थित तरीके से ऐसे ड्रग्स बेच रहे हैं। तो इसको हमने क्या बोला, ऑर्गेनाइज किया। अब ये पकड़ नहीं पा रहे हैं, क्यों? क्योंकि इनने पुलिस ऑफिशियल्स को यहाँ पे घूस खिला के रखी है, ठीक है, करप्शन करके रखा है। अब यहीं पे कोई ऑनेस्ट पुलिस ऑफिसर आ गया तो इसके रैकेट का भंडा फूटेगा और वहाँ पे जाके ये पकड़ा जाएगा, तब हमें पता लगेगा कि हाँ ये किसी तरीके की इलीगल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व था, ठीक है। तो ऐसे लोग जो इलीगल काम करते हैं, दो से तीन लोगों का ग्रुप होता है, लंबे टाइम के लिए करते हैं, अल्टीमेट मोटिव क्या है, कमर्शियल इंटरेस्ट लेना, तो इसको हमने बोला ऑर्गेनाइज्ड क्राइम। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के अगर हम फीचर्स की बात करें कि कुछ बेसिक फीचर्स क्या हैं, किस तरीके से ऑर्गेनाइज्ड क्राइम हमारे यहाँ पे कंडक्ट किए जाते हैं, तो अगर हम बेसिक फीचर्स की बात करें तो इनको डिस्क्राइब किया जाता है किसके द्वारा, तो यूनाइटेड नेशन की एक कन्वेंशन है, इस कन्वेंशन का नाम क्या है, UN convention on transnational organised crime. मतलब एक दूसरे से, एक देश से दूसरे देश में जो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम किए जा रहे हैं या फिर अलग-अलग देशों में जो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम किए जा रहे हैं उसको इस कन्वेंशन के तहत रखा गया है और उसके बेसिस पे ये कन्वेंशन ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के कुछ फीचर बताती है। तो सबसे पहला फीचर तो क्या है कि ऐसा क्राइम जो किसी एक ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप के द्वारा कमिट किया गया हो, ठीक है। ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप मतलब क्या होता है कि बेसिकली देखो जैसे आपकी कंपनीज होती हैं, ठीक है, जैसे आपकी इंडस्ट्रीज होती हैं, तो इसमें क्या होता है कि आपका सबसे ऊपर एक सीईओ होगा या एमडी होगा, ठीक है, सीईओ या मैनेजिंग डायरेक्टर होगा। इसके नीचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स रहता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स रहता है। फिर अलग-अलग जगह पे इनके ऑफिसेस खुलेंगे तो वहाँ पे क्या होगा, इन ऑफिसेस के ऑफिस हेड या उसको हम बोलते हैं रीजनल हेड्स होंगे। फिर इनके नीचे कुछ लोग काम कर रहे होंगे रीजनल हेड के, जो डिपार्टमेंटल हेड्स होंगे, हर एक डिपार्टमेंट को हेड कर रहे होंगे। इनके नीचे फिर कुछ एम्प्लॉयज़ होंगे, फिर उन एम्प्लॉयज़ का एक टीम लीडर होगा, ठीक है, टीम लीडर होगा, और फिर उस टीम लीडर के नीचे उसकी एक टीम काम कर रही होगी, ठीक है, उस लीडर के नीचे एक टीम काम कर रही होगी। तो जैसे एक इंडस्ट्री चलाई जाती है उसी तरीके से व्यवस्थित मैनर में, ऑर्गेनाइज्ड मैनर में ये क्राइम रन किए जाते हैं। एग्जाम्पल के लिए डी कंपनी दाऊद की, ठीक है, इसमें आप ऐसा बोल सकते हो कि दाऊद क्या हो गया यहाँ पे, सीईओ या एमडी हो गया इस कंपनी का। इसके नीचे और जो छोटे-छोटे गैंगस्टर्स हैं, दाऊद इनको बताता है क्या लेना है, क्या कैसे काम करना है, कौन सी स्मगलिंग करनी है। इनने यहाँ पे मिलकर डिसीजन लिया। अब इनने जो अलग-अलग एरियाज़ में छोटे-छोटे गैंगस्टर्स बैठे हुए हैं उनको ये डिसीजन पहुँचा दिया कि हमें इस चीज़ की स्मगलिंग करनी है। ये यहाँ पे अपने नीचे वालों को ये डिसीज़न पहुँचा देंगे, ये अपने नीचे वालों को, और फिर ये ग्राउंड लेवल पे जो सामान बेचना होगा उसको बेचना स्टार्ट करेंगे। तो पूरा ऑर्गेनाइज्ड मैनर में है कि आपने टीम को पकड़ा तो इतने में टीम लीडर और ये सारे भाग जाएंगे, टीम लीडर को पकड़ लिया तो और ऊपर वाले, तो बिल्कुल ऊपर तक पहुंचना गवर्नमेंट के लिए या फिर जो हमारे ऑफिशियल्स हैं जो काउंटर strategy में काम कर रहे हैं उनके लिए थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है यहाँ पे। सेकंड अगर हम बात करें कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को किस कैटेगरी में डाला गया है, तो बेसिकली ऐसे क्राइम्स को हम ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की कैटेगरी में डालेंगे कि जिन क्राइम्स में मिनिमम चार साल की सजा हो, ठीक है। जैसे आपका मनी लॉन्ड्रिंग, कि ब्लैक मनी को आप वाइट मनी में कन्वर्ट कर रहे हो, ठीक है, मनी लॉन्ड्रिंग। फेक करेंसी हो गया कि आप किसी देश में फेक करेंसी सर्कुलेट कर रहे हो, तो ये सारे क्राइम्स किस में आ जाएंगे। एक्सटॉर्शन, किसी को पैसा मांग रहे हो डरा के धमका के, किडनैपिंग, तो ये सारे किस में आ जाएंगे, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में। इन सब में क्या है, चार साल से ऊपर की सजा है। और थर्ड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि इसमें जो अल्टीमेट एम होगा वो क्या होगा, कमर्शियल बेनिफिट, कि केवल और केवल ये कमर्शियल बेनिफिट के लिए किए जाएंगे, कमर्शियल बेनिफिट इनका अल्टीमेट एम होगा।
ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की अगर हम टाइप्स की बात करें कि कितने टाइप से हम इसको डिवाइड कर सकते हैं, अलग अलग टाइप्स के कौन कौन से ऑर्गेनाइज्ड क्राइम होते हैं, तो बेसिकली ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को आप दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो। पहला तो है कन्वेंशनल क्राइम, या इसी को हम क्या बोलते हैं, ट्रेडिशनल क्राइम्स, ठीक है। ट्रेडिशनल क्राइम्स बेसिकली इनकी मॉडस ऑपरेंडी सेम है, सालों से ये किए जा रहे हैं अलग अलग एरियाज़ में। यहाँ पे हिस्ट्री में अगर आप देखोगे तो हर जगह आपको ये क्राइम्स देखने को मिलेंगे। तो ये ट्रेडिशनल क्राइम्स हैं जो यहाँ पे मिलेंगे। दूसरे आते हैं मॉडर्न क्राइम्स, ठीक है, कि जो ग्लोबलाइजेशन, अर्बनाइजेशन, इन चीज़ों की वजह से मॉडर्न टाइम्स में ये क्राइम बढ़े हैं। तो एक एक करके हम सारे क्राइम्स को देखेंगे। पहला है आपका कन्वेंशनल क्राइम। कन्वेंशनल क्राइम में सबसे पहला आता है आपका किडनैपिंग, ठीक है। तो किडनैपिंग में क्या होता है कि बेसिकली किसी भी एक पर्सन को आपने उसकी सहमति के बिना, उसकी कंसेंट के बिना चोरी छुपे उसको बेहोश करके या मारपीट करके उसको पकड़ लिया, ठीक है, और फिर आप उसको क्या रख रहे हो, बंद करके रख रहे हो किसी एक जगह में, और उसको छोड़ने के लिए उसके बदले में आप क्या मांग रहे हो, पैसे मांग रहे हो, ठीक है। उसके बदले में आप मनी मांग रहे हो, पैसे मांग रहे हो। जब वो पैसा देता है तभी आप उस बंदे को छोड़ते हो, वरना उसको मार देते हो। तो यहाँ पे अल्टीमेट मोटिव क्या आया फिर से, मनी, कि आपने उस बंदे को किडनैप किया किस चीज़ के लिए, पैसे के लिए। दूसरा होता है एक्सटॉर्शन। कोई गैंगस्टर है, ठीक है, या फिर कोई गुंडा है, किसी भी तरीके का पावरफुल पर्सन है, तो वो क्या कर रहा है, लोगों को फ़ोन लगा रहा है बंदूक की नोन पे, वेपन्स वगैरह का यूज़ करके या अपने पावर का यूज़ करके, किसी भी चीज़ का मिसयूज़ करके क्या कर रहा है यहाँ पे, ये उन लोगों से पैसे की डिमांड कर रहा है। कि जैसे आपने देखा कि बॉलीवुड में क्या होता है, दाऊद अपना पैसा लगाता है, ठीक है, दाऊद अपना पैसा लगाता है, स्टार्टिंग में लगाया इसने बहुत सारी मूवीज़ में, ताकि वो अपने ब्लैक मनी को वाइट कर सके। अब ये चीज़ इसने किस बेसिस पे की कि कोई भी डायरेक्टर नहीं मान रहा है या प्रोड्यूसर नहीं मान रहा है, तो आपने उसके जाके सामने ऐसे बंदूक रख दी उसकी टेबल पे कि ये लो, अब नहीं मानोगे तो जान से जाओगे। तो इसको क्या बोला, एक्सटॉर्शन, डरा धमका के पैसे निकालना। थर्ड आता है इसमें कॉन्ट्रैक्ट किलिंग। कॉन्ट्रैक्ट किलिंग मतलब क्या हो गया कि बेसिकली एक कोई पर्सन है जो क्रिमिनल है, जिसका मेन मोटिव क्या है कि आप उसको पैसा दो, उसके बदले वो किसी को भी जाके मार सकता है, उसको एक्स वाई जेड कोई मतलब नहीं है, मेल है, फीमेल है, पावरफुल है, रिच है, पुअर है, उसको किसी भी चीज़ से कोई मतलब नहीं है। उसका अल्टीमेट मोटिव क्या है, पैसा। उसको पैसा मिला, आप पर्सन की फ़ोटो दो, वो नहीं देखेगा कि इसने अच्छा काम किया या बुरा, वो जाके उसको मार देगा, ठीक है। तो ऐसे को हम क्या बोलते हैं, कॉन्ट्रैक्ट किलर्स, और इस क्राइम को हम क्या बोलेंगे, कॉन्ट्रैक्ट किलिंग।
फोर्थ आता है आपका लिकर स्मगलिंग। देखो अब लिकर ऐसी है ना, दारू जिसको हम बोलते हैं हिंदी में अल्कोहल, तो ये क्या है, जैसे अगर आप गांव लेवल पे देखो तो जो बेसिकली जो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर है, जिसको हम क्या बोलते हैं, देसी शराब बोलते हैं, ठीक है, तो डोमेस्टिक वाली ये गांव लेवल पे बहुत ज़्यादा बिकती है। दूसरा क्या होता है, इंग्लिश ब्रांड्स जो होती हैं, फॉरेन ब्रांड्स जिनको, तो ये अर्बन लेवल पे ज़्यादा बिकती हैं। अब जनरली क्या होता है, इनके बनाए जाते हैं वेरिएंट के, जैसे यहाँ पे कोई इंग्लिश ब्रांड है, अगर सपोज़ इसकी प्राइस है टू थाउजेंड रुपीज़ और ये आ रही है सपोज़ फ्रांस से आ रही है, ये यूएस से बन के आ रही है, तो इसको क्या किया आपने, इंडिया में ही बना लिया, इंडिया में ही बना लिया और बेसिकली फिर आप इसको सस्ते रेट में बेच रहे हो पंद्रह सौ सोलह सौ रुपये करके ऐसे। तो एक तो ये हो गया कि आप फर्जीवाड़ा करके बेच रहे हो। दूसरा क्या हो गया कि कहीं फॉरेन ब्रांड की कोई आपकी लिकर आ रही थी तो आपने रास्ते में ही कहीं पे उसका ट्रक चोरी करा लिया या कुछ, और फिर आप उसको एक जगह से दूसरी जगह बेच रहे हो स्मगल करके, ठीक है। तो इसको क्या बोला गया, लिकर स्मगलिंग। अब लिकर स्मगलिंग एंशिएंट टाइम से क्यों होती आ रही, क्योंकि आपने देखा होगा, हमने हिस्ट्री में भी पढ़ा है, इंडस वैली सिविलाइजेशन, ऋग्वेद, हर जगह पे हमें क्या है, लिकर के एविडेंसेस मिलते हैं कि किसी ना किसी तरीके की लिकर कंज्यूम की जाती थी लोगों से। तो लिकर इंडिया में बहुत ज़्यादा डिमांड में, इंडिया क्या वर्ल्ड वाइड ये डिमांड में रहती है। तो यहाँ पे इसकी स्मगलिंग से इनको कमर्शियल बेनिफिट बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो इसको इलीगल वे में सेल किया जाता है। दूसरा, पर्सनली अगर इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इंडिया में जो इलेक्शंस होते हैं, ठीक है, ये हर किसी को पता है कि इलेक्शंस में ग्राउंड लेवल पे लिकर का डिस्ट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा होता है। जो पॉलिटिशियंस होते हैं, बहुत सारे पॉलिटिशियंस ऐसा करते हैं कि चुनाव जीतने के लिए लिकर को बंटवाते हैं, ये सारी चीज़ें। तो ये कैसी हो रही है, ये सारी पूरी इलीगल मैनर्स में होती है, इलीगली इसको बनाया जाता है और फिर बेचा जा रहा है, ठीक है। और ये सब कैसे किया जाता है, ताकि गवर्नमेंट को टैक्स ना देना पड़े। जो अगर आप बाहर से लीगल वे में मंगाओगे तो गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ेगा और अल्कोहल पे टैक्स बहुत ज़्यादा होता है, तो इस वजह से इसको क्या स्मगल करके मंगाया जाता है और बेचा जाता है। फिर अगर हम बात करें प्रोस्टिट्यूशन रैकेट, प्रोस्टिट्यूशन रैकेट मतलब क्या हो गया कि बेसिकली कुछ फीमेल्स हैं जिनको आपने किडनैप कर लिया या फिर उनको डरा धमका के एक्सटॉर्ट करके आपने उनको पकड़ के ले गए और बेसिकली फिर उनको किसी भी प्रोस्टिट्यूशन इंडस्ट्री में धकेल दिया, उनकी कंसेंट के बिना उनको यहाँ पे किसी के साथ आप सेक्सुअल रिलेशन बनाने को बोल रहे हो, तो इसको हमने क्या बोल दिया, प्रोस्टिट्यूशन। अब इनिशियली क्या होता है, कंसेंट के बिना होता है, लेकिन हमारी सोसाइटी ऐसी है कि अगर कोई प्रोस्टिट्यूशन में चला जाता है तो फिर उस फीमेल को एक्सेप्ट करना लोगों के लिए बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, वो उसको एक्सेप्ट नहीं करते, सोसाइटी उसको एक्सेप्ट नहीं करती है। तो एट the and अब ये जो फीमेल है जो प्रोस्टिट्यूशन में चली गई, भले ही फोर्सफुल गई है, ये उस ट्रैप में फंस के रह जाती है, कभी उससे निकल नहीं पाती है। तो जो प्रोस्टिट्यूशन रैकेट चलाए जा रहे हैं, ये भी आप देखो इंडिया के हर एक छोटे शहर हो या बड़े शहर हो, हर जगह पे मिलेगा।
बस डिफरेंस आएगा किस बेसिस पे कि जब आप बड़े शहरों में जाओगे तो बड़े लेवल पे देखने को मिलेगा, छोटे शहरों में जाओगे तो छोटे लेवल पे देखने को मिलेगा। फिर आती है ह्यूमन ट्रैफिकिंग। बेसिकली इसमें क्या है, आपने किसी बच्चे को अगवा कर लिया, ठीक है, किडनैप कर लिया, उसको उठा के ले गए, किस चीज़ के लिए, आप उससे बैगिंग करवा रहे हो, भीख मंगवा रहे हो, ये सारी चीज़ें करवाने के लिए, या फिर उसको प्रोस्टिट्यूशन में ढकेलने के लिए, या एक्स वाई जेड कुछ भी मकसद हो सकते हैं आपके, इन फ्यूचर आप उसको क्रिमिनल बनाना चाह रहे हो, तो इन सारी चीज़ों के लिए जो ह्यूमंस को उठाया जाता है उसको हमने क्या बोला, ह्यूमन ट्रैफिकिंग। फिर होती है मनी लॉन्ड्रिंग। मनी लॉन्ड्रिंग मतलब क्या हो गया कि जो आपकी ब्लैक मनी है उसको वाइट में कन्वर्ट करना, ठीक है। तो अगर हम ट्रेडिशनल वे में बात करें तो यहाँ पे ये हवाला का जो आपने देखा है कंसेप्ट उसके ज़रिए होती थी। इसमें हवाला में क्या हुआ कि बेसिकली सपोज इंडिया है, ठीक है, तो इंडिया में एक कोई ऐसे शॉप खुली होगी जो मनी ट्रांसफ़र रिलेटेड होगी, इसका शॉप का नाम रखा हमने ए। दूसरी यहाँ पे क्या होगी, बांग्लादेश जैसे अगर कोई छोटा देश है वहाँ पे एक बैठा होगा पर्सन, उसके वहाँ पे एक दुकान खुली होगी जिसका नाम होगा बी, ठीक है, जिसका नाम होगा बी। अब ये क्या करेगा, ए यहाँ से पैसा ट्रांसफ़र करेगा, मतलब यहाँ पे इंडिया में कोई पर्सन है वो ए को पैसा देगा, सपोज इसने एक करोड़ रुपए इसको दिया और इसके बदले ये इसको रिसिप्ट दे देगा, ठीक है, ये एक करोड़ जिसने इसको दिया है उसको ये रिसिप्ट दे दी जाएगी कि आपका एक करोड़ मैंने रिसीव कर लिया है। अब ये बताएगा बी को कि मेरे पास एक करोड़ रुपए आ गए हैं, और बी क्या करेगा, यहाँ पे जो इससे पैसे लेने आने वाला है उसको वो पैसे दे देगा, उसको वो पैसे दे देगा, ठीक है, उसको वो पैसे दे देगा। तो अब आपने इंडिया से बांग्लादेश पैसे ट्रांसफ़र कर दिए, गवर्नमेंट का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं हुआ, बैंक का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं हुआ, और बेसिकली इसमें आपने टैक्स बचा लिया, बस थोड़ा बहुत जो कमीशन था वो ए को दे दिया और इसने अपना कमीशन बी को दे दिया, तो कमीशन बेसिस पे ये काम हो गया, टैक्स चोरी कर लिया आपने और आपका जो काला पैसा था, ब्लैक मनी था, उसको आपने वाइट कर लिया, ठीक है। तो ये इसको हमने क्या बोला यहाँ पे, मनी लॉन्ड्रिंग, और जो कि होती थी हवाला के जरिए। तो ये कैसा कन्वेंशनल वे है। आजकल मनी लॉन्ड्रिंग मॉडर्न वेज में होने लगी है, इसको हम डालेंगे मॉडर्न क्राइम में, तो इसको अभी हम देखेंगे। अब मॉडर्न क्राइम्स की बात करें तो सबसे पहला तो आता है इसमें आपका ड्रग ट्रैफिकिंग, ठीक है, कि बेसिकली ड्रग्स को एक जगह पे दूसरी जगह पे भेजना लोगों के बीच में। इसमें अगर हम बात करें तो जैसे हमारा जो पंजाब स्टेट है वो ड्रग्स की प्रॉब्लम से सबसे ज़्यादा जूझ रहा है, सबसे ज़्यादा परेशान है। अब ड्रग्स में अभी इसमें दो तीन चीज़ें होती हैं। एक तो जैसे आपके जो ट्रेडिशनल ड्रग्स हैं जो एंशिएंट टाइम से यूज़ करे आ रहे हैं, जैसे ओपियम, जिसको हम क्या बोलते हैं, गांजा, ठीक है, ओपियम, ठीक है, गांजा, अफीम, ये जो हो गए ये ट्रेडिशनल ड्रग्स हैं। इसके बाद कुछ मॉडर्न ड्रग्स भी आने लगे केमिकल फॉर्मेट में जो बनाए जा रहे हैं, जैसे आपके हो गया हीरोइन टाइप के, कोकीन, ये जो ड्रग्स हैं इनकी ट्रैफिकिंग की जा रही है।
फिर आता है आर्म्स ट्रैफिकिंग, कि हथियार आप बना रहे हो कहीं पे गवर्नमेंट से लाइसेंस लिए बगैर, इलीगल वे में आप हथियार बना रहे हो और फिर इनमें लोगों तक पहुंचा रहे हो, तो इसको क्या बोला जाता है, आर्म्स ट्रैफिकिंग। जैसे आपने देखा होगा देसी कट्टा वर्ड आपने सुना होगा, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, देसी पिस्टल बोलते हैं, ठीक है। ये देसी पिस्टल होती है, इस पिस्टल को बनाया जाता है जो आपकी रॉड्स वगैरह होती है उसको यूज़ करके कोई भी छोटे से यहाँ पे जो आपके लोहे का काम करने वाले होते हैं जिनको हम लोहार भी बोलते हैं, वो लोग यहाँ पे क्या कर देते हैं, ऐसे देसी कट्टे ईजिली बना देते हैं, ठीक है। तो ऐसे नॉर्मल लेवल पे आपने ये बनाए बंदूकें वगैरह, फिर आप इसको सप्लाई कर रहे हो जो नक्सलाइट्स हैं उनको, टेररिस्ट हो गए उनको, या फिर किसी को भी ज़रूरत है जो इलीगल मैनर में यहाँ पे गन खरीदना जा रहा है, तो इसको हमने क्या बोला, आर्म्स ट्रैफिकिंग। एक नई चीज़ और निकल के आई है अभी, क्या, ऑर्गन ट्रैफिकिंग, ठीक है। ऑर्गन ट्रैफिकिंग में बेसिकली क्या है, आज के टाइम पे आप देखो ऑर्गन्स का ट्रांसप्लांटेशन पॉसिबल हो गया कि बेसिकली अगर किसी का एक ऑर्गन ख़राब हो जाता है तो दूसरे पर्सन जिसका ऑर्गन सही है उसको ट्रांसप्लांट करके उसमें लगाया जा सकता है। मतलब जैसे आपने देखा होगा कि कुछ लोगों की डेथ होती है तो वो अपने ऑर्गन्स डोनेट कर देते हैं, ठीक है, ऑर्गन्स डोनेट कर देते हैं कि अब जैसे उनकी जो आँख है या किडनी है, तो किसी के पास किडनी फेलियर है वहाँ पर किडनी यूज़ कर सकते, किसी की आँखों में आँखों की रोशनी चली गई है तो वहाँ पे आईज दूसरी रिप्लेस की जा सकती है। तो इसको हमने क्या बोला, ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन। अब ये चीज़ें क्या है, बहुत ज़्यादा पैसा डिमांड करती हैं, ठीक है, इनमें बहुत सारा पैसा लगता है। तो जनरली फिर इसके लिए क्या किया जाता है, ऑर्गन ट्रैफिकिंग। और इसमें एक चीज़ देखने को मिली है ऑर्गन ट्रैफिकिंग में कि जनरली इसमें आपको रिच क्लास के लोग मिलेंगे। रिच क्लास कि अब जैसे किसी की किडनी फेल हो गई, वो बोलेगा मेरी किडनी लगवा दो, मैं आपको एक करोड़ रुपए दूंगा। तो इस केस में क्या होगा, अब ये जो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम वाले हैं ये सहारा लेंगे ह्यूमन ट्रैफिकिंग का, किसी छोटे एरिया से किसी ह्यूमन को किडनैप करेंगे, उसकी किडनी निकालेंगे, उसके बाद हो सकता है या तो उसको मार दें या फिर कहीं पे छोड़ दें। तो उस तरीके से किडनी निकाली, जो रिच क्लब पर लिस्ट क्लास का पर्सन था उससे एक करोड़ लिए और उसमें ये किडनी ट्रांसप्लांट कर दी गई, ठीक है। तो इसको बोला गया ऑर्गन ट्रैफिकिंग। अब इनिशियली क्या होता था, पहले जैसे आप हवाला कर रहे हो या ये सारी चीज़ें, लेकिन अब क्या है, फॉरेन एक्सचेंज जब हमारे यहाँ पे बना तो उसमें गोल्ड भी उसका एक पार्ट बना, और गोल्ड की प्राइसेस ऐसी हैं जो ज़्यादा रहती है, फ्लक्चुएट भी होती रहती है, और गोल्ड एक ऐसी कमोडिटी है जो इन्वेस्टमेंट के लिए लोग लोग बहुत अच्छा समझते हैं, ठीक है। और गोल्ड में क्या होता है, जैसे आपने सोने की इतनी सी भी ईंट रखी तो ये आपकी लाखों की हो सकती है। तो यहाँ पे अगर आप एक लाख रुपए का कैश दे रहे हो तो उसके लिए आपको ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत है। वहीं पे अगर आप एक लाख का गोल्ड दे रहे हो तो हो सकता है इतनी छोटी सी अंगूठी में वो यहाँ पे एक लाख का गोल्ड आ जाए, ठीक है, इतनी छोटी सी अंगूठी बनानी पड़े उसमें आ जाए। तो इस वजह से क्या हुआ, यहाँ पे गोल्ड की स्मगलिंग स्टार्ट हुई कि जहाँ जहाँ पे सोना बनता है उसको चुरा के या माइंस से उसको अलग से हटा के और ये गोल्ड स्मगल करना स्टार्ट किया गया।
फिर एक नया हमें देखने को मिला गैम्बलिंग, ठीक है, गैम्बलिंग कि लोग क्या कर रहे हैं, जुआ खेल रहे हैं, पैसे लगा रहे हैं। इसमें सबसे बड़ा अभी हमें देखने को मिला क्या, आईपीएल की मैच फिक्सिंग के। जैसे आप इसका ऐसे समझ लो कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर यहाँ पे मैच खेल रही है और CSK Chennai Super Kings match खेल रही है, ठीक है। तो अब यहाँ पे नेचुरल जो गेम चलता था उसकी वजह क्या किया कि यहाँ पे आपने किसी एक टीम को खरीद लिया, ठीक है, आपने पहले से डिसाइड कर लिया कि मैच कौन जीतने वाला है, या फिर लोग अब इस पे पैसे लगा रहे हैं। सपोज किसी ने बोला कि आरसीबी जीतेगी, मैं इस पे एक करोड़ रुपए लगाता हूँ, और किसी ने बोला कि यहाँ पे सीएसके जीतेगी, मैं इस पे पाँच करोड़ रुपए लगाता हूँ। तो जब इनने देखा कि सीएसके के जीतने पे पाँच करोड़ रुपए लगे हुए हैं तो मुझे ये पैसे देने पड़ेंगे, तो इन्होंने क्या किया, आरसीबी वाले प्लेयर्स को बोला या फिर इनके मालिक को बोला कि हम आपको दो करोड़ देंगे, आपको ये मैच हारना है। ये जानबूझ के ये मैच हार गए। अब यहाँ पे इनको जो पाँच करोड़ मिलने थे वो मिल गए, देने नहीं पड़ेंगे, और इसमें दो करोड़ इनने टीम को दिए, बीच में बैठ के तीन करोड़ का इनका फ़ायदा हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर भी कमर्शियल गेन हुआ। तो इस टाइप से गैम्बलिंग होने लगी है, मैच फिक्सिंग होने लगी है, ये कुछ मॉडर्न क्राइम्स हमें देखने को मिले। फिर बात आती है साइबर क्राइम्स की, ठीक है। अब इसमें क्या है कि बेसिकली आपने कोई सा वायरस छोड़ा, उस वायरस की मदद से आपने किसी के कंप्यूटर का एक्सेस ले लिया। अब उस कंप्यूटर का जब आपको एक्सेस मिला, उसको आपने हैक किया, ठीक है। अब हैक करने के बाद जो उसके पर्सनल डॉक्यूमेंट्स हैं, पर्सनल डॉक्यूमेंट्स है, आपको उसका एक्सेस मिल गया है, पर्सनल डॉक्यूमेंट्स का एक्सेस मिल गया है। अब आप उन डॉक्यूमेंट्स को रिलीज़ करने के बदले क्या मांग रहे हो, पैसे के। मैं ये डॉक्यूमेंट्स आपको तब लौटाऊंगा जब आप पैसे लौटा रहे हो। एक चीज़ ये है। दूसरा क्या है, आपने किसी के लैपटॉप या डेस्कटॉप को एक्सेस किया, अब उसमें उसकी कुछ पर्सनल नेचर की पिक्चर्स पड़ी हुई थी, वीडियोस पड़ी हुई थी, आपने उसको यहाँ पे निकाल दिया है। अब आप बोल रहे हो कि मैं ये वीडियो सर्कुलेट कर दूंगा पब्लिक में, अगर आप चाहते हो कि सर्कुलेट ना कराएं तो आपको मुझे पैसे देने पड़ेंगे, ये हो सकता है। तीसरा क्या, आप नेट बैंकिंग वगैरह जो यूज़ करते हो, कार्ड वगैरह जो यूज़ करते हो, तो इनके ओ टी पीज़ जो आते हैं, तो आपके मोबाइल नंबर का एक्सेस ले लिया, मोबाइल को हैक कर लिया और उसके माध्यम से आपकी नेट बैंकिंग का यूज़ करके या किसी भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का यूज़ करके आपके अकाउंट से पूरे पैसे निकाल लिए। तो ये सारे किस नेचर में आएंगे, साइबर क्राइम में। अब आता है मनी लॉन्ड्रिंग के मॉडर्न तरीके, ठीक है। जैसे आपने टैक्स हेवन कंट्रीज़ के बारे में सुना होगा। टैक्स हेवन कंट्रीज़ क्या होती हैं, बेसिकली यहाँ पे टैक्स बहुत कम होता है और इनका काम क्या है, बेसिकली इन कंट्रीज़ को मनी लॉन्ड्रिंग के लिए ही यूज़ किया जा सकता है, आप ऐसे समझ लो। जैसे अगर हम कोई सी भी कंट्री का एग्जाम्पल ले लें, छोटी सी, सपोज हमने एग्जाम्पल लिया बारबाडोस का, ठीक है, हमने एग्जाम्पल लिया बारबाडोस का। अब यहाँ पे कुछ लॉज ऐसे बने होंगे, टैक्स हेवन में हमेशा लॉज ऐसे बने रहते हैं कि वहाँ पे कंपनी खोलना बहुत आसान होता है।
तो यहाँ पे किसी भी पर्सन ने कंपनी रजिस्टर कराई, अब ये कंपनी सपोज एक हज़ार रुपये में रजिस्टर हो गई, ये कंपनी यहाँ पे एक हज़ार रुपये में रजिस्टर हो गई है, ठीक है। अब एक हज़ार रुपये में ये कंपनी यहाँ पे रजिस्टर हुई। इसके बाद आपने क्या किया, इसका रजिस्ट्रेशन कराया। कंपनी फिजिकली कोई नहीं हो सकता, एक कमरे का आपने एड्रेस दे दिया और आपको लग रहा है कि पूरी कंपनी चल रही है। अब ये कंपनी इंडिया में आके क्या करेगी, ट्रेड करेगी, किसी दूसरी कंपनी के साथ ट्रेड करेगी। अब जो दूसरी कंपनी है सपोज इसके पास जो भी ब्लैक मनी है वो इसको ट्रांसफ़र कर देगी, वो इसको ट्रांसफ़र कर देगी इसके नाम पे, और ये कंपनी किसी के द्वारा खोली गई है, इसके द्वारा ही यहाँ पे खोली गई है। तो बेसिकली अब ये कंपनी ने पैसा इसको ट्रांसफ़र किया, बाद में आके बाद में ये इसी में इन्वेस्ट कर देगी। तो ये क्या हो गया, यहाँ से अब बारबाडोस से आपको ये इन्वेस्टमेंट दिख रहा है, बारबाडोस गवर्नमेंट ने यहाँ पे इसका रजिस्ट्रेशन किया है, तो आपको क्या लगेगा कि ये पैसा लीगल है। गवर्नमेंट के लिए ये पकड़ना थोड़ा सा मुश्किल हो गया और आपने अपनी ब्लैक मनी को क्या कर लिया, वाइट में कन्वर्ट कर लिया। तो इसको हमने क्या बोला कि यहाँ पे ब्लैक को आपने वाइट में कन्वर्ट किया। इस तरीके के कुछ टैक्स हेवन कंट्रीज़ बनी है। तो ये मॉडर्न वेज हो गए यहाँ पे क्राइम करने के। अब टेररिज्म और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम, इन दोनों में सिमिलरिटीज़ क्या है और डिफरेंसेस क्या है। क्योंकि सबसे बड़ी बात क्या है कि देखो जो टेररिज्म है वो कहीं ना कहीं मॉडर्न ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को सपोर्ट करता है और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम जो आपका है वो टेररिज्म को सपोर्ट करता है। तो दोनों एक दूसरे से इंटरलिंक्ड हैं, दोनों का बिजनेस एक दूसरे के दम पे ही चल रहा है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें सिमिलरिटीज़ की कि दोनों में सिमिलरिटीज़ क्या है, किस नेचर में दोनों एक समान है, ठीक है। तो सबसे पहले सिमिलरिटी की अगर बात करें तो दोनों इलीगल हैं, ठीक है, दोनों लॉ के अगेंस्ट जाके काम कर रही हैं, दोनों इलीगल नेचर में, चाहे टेररिज्म की बात करें या ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की बात करें। सेकंड, दोनों हमारे Internal Security के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है, लॉ एंड ऑर्डर ख़राब होता है इनसे, ठीक है, जो लॉ एंड ऑर्डर एजेंसीज हैं उनको परेशानी झेलनी पड़ती है, लोगों को यहाँ पे नुकसान पहुँचाया जाता है। तो ये सबसे बड़ी दोनों यहाँ पे क्या है, सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए चैलेंज है और हमारी Internal Security के लिए चैलेंज है। दोनों में अभी हाल फिलहाल में एक चीज़ देखने को मिली है कि दोनों बहुत ज़्यादा डेवलप हो चुके हैं और सिस्टमेटिकली ऑर्गेनाइज्ड हैं, ठीक है। टेररिज्म में भी आप देखो, जैसे आपका कोई सा भी ग्रुप उठा लो, बात करें हम जैसे लश्कर तैयबा की, ठीक है, एलईटी की बात करें तो यहाँ पे आप देखो कि जैसे ये बसा कहाँ हुआ है, पाकिस्तान में, ठीक है, ये बैठा है पाकिस्तान में, इसका जो हेड है हाफिज सईद। अब पाकिस्तान की मिलिट्री इसको पूरा सपोर्ट कर रही है, वहाँ की गवर्नमेंट पूरा इसको सपोर्ट कर रही है। तो अब इसके जो टेररिस्ट हेड है इसको कोई पकड़ नहीं पा रहा है, वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशंस इसमें कुछ कर नहीं पा रही हैं, पूरे तरीके से इसने पाकिस्तान का सपोर्ट लेके रखा है।
<coughs> दूसरा, इसके जो टेररिस्ट हैं उनको ट्रेनिंग प्रॉपर प्रोवाइड की जा रही है पाकिस्तान आर्मी के द्वारा, रिसोर्सेज मिल रहे हैं, फंडिंग की जा रही है, ठीक है। और जब भी कोई प्लानिंग की जाती है तो आप देखो रिसोर्सेज इनके पास अवेलेबल हैं, नेविगेशन सिस्टम वगैरह सारी, तो हर चीज़ की मैपिंग करते हैं, फोर्सेस कहाँ पे कैसे काम कर रही हैं, उनके काम करने का तरीका क्या होता है, ये पूरी प्लानिंग करते हैं, उसके बाद चीज़ों को एग्जीक्यूट करते हैं। सेम हमने देखा ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में भी ये चीज़ होती है। तो दोनों कैसे वेल डेवलप्ड है और वेल ऑर्गेनाइज्ड हैं। इसके बाद दोनों को अलग-अलग ग्रुप से सपोर्टिंग भी है और फंडिंग भी है, ठीक है। जैसे अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो आप इसमें ऐसे देखो कि यहाँ पे हमने देखा था टेररिज्म में क्या हो रहा था, या तो किसी को अपने पॉलिटिकल गोल अचीव करने या रिलीजियस गोल अचीव करने या कमर्शियल गोल अचीव करने हैं। तो अगर पॉलिटिकल गोल अचीव करने तो वहाँ की जो पॉलिटिकल पार्टी होगी वो उसको सपोर्ट कर रही होगी। एग्जाम्पल के तौर पे पाकिस्तान के वहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज टेररिज्म को सपोर्ट करती हैं। रिलीजियस अगर गोल है तो जैसे आप देखो आईसिस, तो उसमें यहाँ पे जो भी आईसिस को सपोर्ट करने वाली कंट्रीज़ हैं, जैसे आप देखो टर्की वगैरह जो ऐसी कंट्रीज़ हैं जो उसको सपोर्ट करती हैं। थर्ड अगर आप देखो कि वहाँ पे कमर्शियल बेनिफिट है, ठीक है, तो उस केस में जैसे आप देखो कि यूएस है, तो यूएस क्या चाहता था, अफगानिस्तान में एंट्री चाहता था। क्यों? क्योंकि मिनरल रिच एरिया है, तो इसने by way of Pakistan funding की किसकी, आपकी यहाँ पे तालिबान की, ठीक है। रिलीजियस में दूसरा एग्जाम्पल आप तालिबान का भी ले सकते हो कि सऊदी ने इसकी पूरी फंडिंग की हुई है। तो इस तरीके से जो भी ग्रुप्स हैं उनके द्वारा पूरा सपोर्टेड है। अब अगर सेम हम ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की बात करें, आपको पता है बहुत सारे पॉलिटिशियंस ऐसे होते हैं जिनके पास बहुत सारी ब्लैक मनी है, बहुत सारे ऑफिसर्स ऐसे होते हैं, बहुत सारे स्टार्स ऐसे होते हैं कि जिनके पास ब्लैक मनी बहुत ज़्यादा है। अब इस ब्लैक मनी को इनको वाइट कराना है तो इनको ज़रूरत पड़ेगी या तो हवाला की ज़रूरत पड़ेगी, मनी लॉन्ड्रिंग कराना पड़ेगा, कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तो उस चीज़ में इनको ज़रूरत पड़ने वाली है ऐसे लोगों की, ठीक है। तो इसीलिए अब ऐसे लोगों से ये ब्लैक को वाइट करा रहे हैं तो इनको सपोर्ट भी करना पड़ेगा वहाँ पे, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि इनको सपोर्ट मिलता है अलग-अलग ग्रुप से और फंडिंग अच्छी खासी है। दूसरा क्या है फंडिंग का, आप देखो कि जैसे टेररिस्ट को तो आपने देखा डायरेक्ट पैसा मिल रहा है, यहाँ पे क्या है आप किसी भी ट्रांजैक्शन को करा रहे हो, सपोज एक करोड़ रुपए आपका ब्लैक मनी का है, ठीक है, तो अब यहाँ पे जो कन्वर्ट करने वाला है उसको भी आराम से लमसम पैसा मिलता है बीस से तीस लाख, क्योंकि जो कन्वर्ट करा रहा है उसको पता ही ये पूरा ब्लैक का पैसा है, तो उसको दस बारह लाख बीस लाख देने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो इनकी भी फंडिंग अच्छी खासी होती है। दूसरा क्या है, दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट है अपनी डिमांड्स को फुलफिल करने के लिए। इसका मतलब क्या हुआ, अब देखो जैसे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में कोई आर्म्स ट्रैफिकिंग कर रहा है, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में कोई आर्म्स ट्रैफिकिंग कर रहा है, तो अब इसके आर्म्स तब तक नहीं बिकेंगे जब तक कोई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन खरीदेगी नहीं, क्योंकि नॉर्मल पीपल तो यहाँ पे हर कोई लेता नहीं है, ठीक है, नॉर्मल लोग में तो हर कोई लेता नहीं है, कोई क्रिमिनल एक्टिवी, एक्टिविटी जब कर रहा है तभी वो लेगा, वरना हर कोई इसको परचेज नहीं करेगा। तो अब ये डिपेंडेंट है टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन पे। दूसरा क्या है, या तो ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से बोलेगा कि आप यहाँ पे जाके अटैक करो, जब ये अटैक करेगा, वॉयलेंस करेगा, तो लोगों के मन में फियर और पैनिक होगा, तब जाके वो यहाँ पे हथियार को खरीदने की सोचेंगे, ठीक है। दूसरा आप देखो कि यहाँ पे और भी अगर हम बात करें, किसी भी तरीके से आप ले लो, हथियार वाली बात हो गई, या फिर अगर आपको ड्रग्स पहुँचाने हो तो उसमें भी टेररिस्ट हेल्प करेंगे, ठीक है। गोल्ड स्मगलिंग करनी हो तो कहीं पे भी आप क्या कर सकते हो, इन सारे चीज़ों में टेररिस्ट की हेल्प ले सकते हो। और टेररिस्ट को जो चीज़ें करनी है कि अब उन्हें पैसा चाहिए है, आर्म्स चाहिए, तो उसके लिए वो किस पे डिपेंडेंट है, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम पे। डिफरेंसेस की बात करें कि दोनों में डिफरेंस कहाँ पे आते हैं, तो सबसे पहला तो डिफरेंस क्या है कि दोनों के मीन्स और एंड्स अलग हैं, ठीक है। मीन्स और एंड्स मतलब गोल इनका अलग है और उस गोल को अचीव करने के लिए जो ये रास्ते अपना रहे हैं वो भी अलग हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर यहाँ पे आप देखो कि इसका अल्टीमेट एम क्या है ऑर्गेनाइज्ड क्राइम का, तो इसका है केवल कमर्शियल बेनिफिट, बेनिफिट के कुछ भी हो जाए इसको तो पैसा कमाना है, उसके अलावा इसको किसी भी चीज़ से मतलब नहीं। तो इसका अल्टीमेट मोटिव है कमर्शियल बेनिफिट। जबकि क्या है, टेररिज्म में रिलीजियस भी हो सकता है, पॉलिटिकल भी हो सकता है, कमर्शियल भी हो सकता है, इवन आइडियोलॉजिकल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है वहाँ पे। मीन्स की अगर हम बात करें तो आपने देखा कि यहाँ पे क्या है, टेररिज्म में एक ही मीन्स है, वो है वॉयलेंस, कि किसी भी तरीके से आपको वॉयलेंस क्रिएट करना है। अब वो वॉयलेंस कैसे हो सकता है, आप बम धमाका करके भी कर सकते हो, केमिकल वेपन्स का भी यूज़ कर सकते हो, न्यूक्लियर वेपन्स का भी यूज़ कर सकते हो, छोटे हथियारों का भी यूज़ कर सकते हो, किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हो, लेकिन आपको यहाँ पे केवल और केवल वॉयलेंस करना है। जबकि कमर्शियल नेचर वाले क्राइम में क्या है, ये ब्राइब्स देंगे, ठीक है, ब्राइब्स देंगे। दूसरा क्या है, जैसे आपने देखा एक्सटॉर्शन वगैरह हो गया तो लोगों को किडनैप किया जा रहा है। जनरली क्या होता है, किडनैप करेंगे, पैसे लेंगे, छोड़ देंगे। यहाँ पे वॉयलेंस हर टाइम यूज़ नहीं होता है, ब्राइब्स, करप्शन, एक्सटॉर्शन, ये चीज़ें ज़्यादा होती है, डराना धमकाना, ये तो इनके मीन्स अलग हैं, ठीक है, इनके मीन्स अलग हैं, ये वॉयलेंस यहाँ पे ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं। दूसरा अगर हम बात करें कि टेररिज्म में हैवी यूज़ है जबकि इसमें नहीं है। प्लानिंग और एग्जीक्यूशन की अगर हम बात करें तो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में ज़्यादा बेटर वे में होती है, ठीक है, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में ज़्यादा बेटर है। आप देखो इंडिया में हवाला चल रहा है, मनी लॉन्ड्रिंग चल रहा है, फ्यूजिटिव ऑफेंडर्स बहुत ज़्यादा हैं, हमें पता भी है कुछ को हम पकड़ पाए लेकिन अभी भी बहुत हैं। जैसे आप देखो बैंक फ्रॉड की अगर हम बात करें, हर साल एक न्यूज़ आ रही है, ठीक है, अभी कुछ दिन पहले आया कि येस बैंक में फ्रॉड हुआ, अभी हाल फिलहाल में एक दो दिन पहले न्यूज़ आई लक्ष्मी विलास बैंक की, ठीक है, उसके पहले अगर आप देखो तो विजय माल्या एस बी आई का पैसा खा के भाग गया है। तो इस तरीके से हर साल में हम कोई ना कोई बैंक में कोई ना कोई फ्रॉड देख रहे हैं, ठीक है। तो ये तो हम क्या है, जिन चीज़ों को पकड़ पा रहे हैं वो दिख रहे हैं, ऐसे बहुत सारे क्राइम्स हैं जिनका हमें पता ही नहीं है। तो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम ज़्यादा प्लान्ड है और इसका एग्जीक्यूशन भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है।
थर्ड अगर हम बात करें कि यहाँ पे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को क्या होता है, कभी-कभी पॉलिटिकल सपोर्ट बहुत ज़्यादा मिलता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे पॉलिटिशियंस हैं जो यहाँ पे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के थ्रू क्या करते हैं, यहाँ पे अपनी ब्लैक मनी को वाइट कराते हैं। दूसरा क्या है, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में जो क्रिमिनल्स इन्वॉल्व हैं जनरली कभी-कभी क्या करते हैं, वो उस पार्टी के लिए पॉलिटिकल फंडिंग भी कर देते हैं, ठीक है, चुनाव लड़ने के लिए पैसा दे दिया, ये सारी चीज़ें। तो इनको जनरली क्या होता है, कभी-कभी ये देखने को मिला है कि इनको फंडिंग मिलती है, ये सॉरी ये फंडिंग देते हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ को, या फिर पॉलिटिकल पार्टीज़ की जो ब्लैक मनी है या जो लीडर्स की ब्लैक मनी है उसको वाइट में कन्वर्ट करते हैं, तो इनको पॉलिटिकल सपोर्ट भी मिलता है। इंडिया में ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की बात करें तो देखो टेररिज्म जो है इसका मेन मकसद क्या है कि जो गवर्नमेंट अथॉरिटी है या जो देश है डायरेक्टली ये उसको चैलेंज करता है, ठीक है, कि यहाँ पे आर्म्ड फोर्सेस को चैलेंज करना मतलब हमें ये एक टाइप की चुनौती दे रहा है, ठीक है, हमारी सरकार को चुनौती दे रहा है कि हमने आपके यहाँ पे अटैक किया, आप क्या कर सकते हो। जबकि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में ऐसा नहीं है। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में क्या है, एक पैरेलल सरकार चलाई जा रही है, अपने हिसाब से पैरेलल चल रही है, सरकारें भी चल रही हैं। जैसे एग्जाम्पल ले लो आप फेक करेंसी का, एग्जाम्पल लो आप फेक करेंसी का कि आरबीआई यहाँ पे लीगल नोट्स भी चला रहा है और साइड में कि सौ रुपए की नोट की एक गिड्डी है, सौ नोटों की, आराम से बीच में आपने दो फेक करेंसी के नोट रख दिए, लोग पता ही नहीं लगा पा रहे। तो ये पैरेलल चल रहा है, ये चैलेंज नहीं करता है। ये लोग कैसे रहते हैं, दबे छुपे रहते हैं, हाईलाइट होने की कोशिश नहीं करते हैं। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम इंडिया में किस किस लेवल पे देखा जाता है, तो सबसे पहला तो देखा जाएगा आपका मिस गवर्नेंस के लेवल पे, ठीक है। मिस गवर्नेंस के लेवल पे देखा जाने का मतलब क्या है कि बेसिकली इस लेवल पे क्या होता है कि यहाँ पे क्या करते हैं, लोगों को यहाँ पे पैसा खिलाया जा रहा है, घूस खिलाई जा रही है, जो ऑफिसर्स हैं उनको खरीद लिया जा रहा है, ठीक है। तो जब मिस गवर्नेंस होती है उस लेवल पे हमें ऑर्गेनाइज्ड क्राइम बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे अब आपने क्या किया इसमें, जैसे आप देख लो पीडीएस सिस्टम हो गया, ठीक है, पीडीएस सिस्टम हो गया जिसमें ब्लैक मार्केटिंग हो गया कि गवर्नमेंट ने गेहूं चावल गरीबों के लिए भेजा है और उसको जो उसका ठेकेदार है या जो कॉन्ट्रैक्टर है उसने क्या किया, वहां पे उसको आराम से छुपा के रख लिया, लोगों को डरा धमका के राशन कार्ड पे साइन करवा लिया और बोल दिया कि मुझे गेहूं चावल मिल गया, उन लोगों ने ऐसा बोल दिया, डरा धमका के कर लिया, ये हो गया। दूसरा, सपोज किसी कॉन्ट्रैक्ट का एलोकेशन होना है, कोई लीज दे रहे हो माइनिंग वगैरह के लिए आप, तो वहाँ पे जो बाहुबली है उसने वहाँ के ऑफिशियल्स को डरा धमका के या पैसे दे के वो लीज अपने नाम पे करा ली, वो कॉन्ट्रैक्ट अपने नाम पे करा लिया।
तो ये सारी चीज़ें कि जो मिस गवर्नेंस है वो यहाँ पे होता है। दूसरा क्या है, कन्वेंशनल नेचर के जो क्राइम्स हैं इनको बहुत ज़्यादा, कि अब आपको कोई कॉन्ट्रैक्ट पास कराना है किसी ऑफिसर से, ठीक है, तो आपने उसकी वाइफ को अगवा कर लिया, किडनैप कर लिया, या उसकी बेटी बेटे को अगवा कर लिया, अब वो यहाँ पे प्रेशर में आके जो थ्रेट है उसके ऊपर उसने कॉन्ट्रैक्ट आपको एलोकेट कर दिया। दूसरा एक्सटॉर्शन, कि आपका कोई सीधा साधा सा ऑफिसर है, आपने उसकी कनपट्टी पे बंदूक रख दी कि अब आपको ये करना ही पड़ेगा काम, तो उसने डर के कर दिया। थर्ड क्या है, कॉन्ट्रैक्ट किलिंग, कि कोई ऑफिसर ऐसा है कि जो बहुत ज़्यादा तेज़ तर्रार है, तो आपने किसी को पैसा दिया, एकदम से 20-25 लोग आए, अब वो बेचारा अकेला गाड़ी में जा रहा है, आके उनने सीधी गोलियों से उसको छलनी कर दिया। तो ऐसे कन्वेंशनल नेचर की क्राइम की वजह से भी क्या होता है, हमारे यहाँ पे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम तेज़ी से बढ़ रहे हैं, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें कि इंडिया क्या है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम इंडिया के साथ क्या है, ड्रग ट्रैफिकिंग से रिलेटेड अगर हम बात करें तो क्या है, ड्रग ट्रैफिकिंग हमारे यहाँ पे क्यों ज़्यादा हो रही है, क्योंकि इसकी इंटरनेशनल लिंकेजेस हैं, ठीक है, क्योंकि इसकी इंटरनेशनल लिंकेजेस हैं इंडिया में। क्यों? तो ज्योग्राफिकल लोकेशन हमारी ऐसी है, जैसा आप इस मैप में देख पा रहे होगे, ज्योग्राफिकल लोकेशन ऐसी है कि एक एरिया है आपका गोल्डन ट्राइंगल, ठीक है, एक है आपका ये गोल्डन ट्राइंगल, दूसरा आपका ये गोल्डन क्रिसेंट। ये दोनों क्या है, वर्ल्ड के सबसे ज़्यादा ओपियम, अफीम और गांजा प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं, और इन दोनों के बीच में फंस गया है यहाँ पे हमारा भारत, ठीक है। तो यहाँ से ड्रग ट्रैफिकिंग सबसे ज़्यादा इंडिया में ही की जाती है। गोल्डन क्रिसेंट में कौन-कौन से आते हैं, तो आपके ईरान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान, ये तीन कंट्रीज आती हैं। गोल्डन ट्रायंगल की हम बात करें तो वियतनाम, लाओस, थाईलैंड और म्यांमार, इन चार कंट्रीज़ को मिला के गोल्डन ट्रायंगल बनता है। तो इन कंट्रीज़ में सबसे ज़्यादा ओपियम, गांजा या अफीम की खेती होती है। वहीं पे हम बात करें कि जो मॉडर्न ड्रग्स हैं, कोकीन, हीरोइन, इनकी खेती सबसे ज़्यादा कहाँ पे होती है, प्रोडक्शन, तो वो मैक्सिको और कोलंबिया में देखने को मिलता है, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा एक नार्कोस करके एक वेब सीरीज आई थी, ठीक है, उसमें एक गैंगस्टर था जिसका नाम क्या था, पाब्लो एस्कोबार, ठीक है। तो वो यहीं से आपका साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका में ही वो ड्रग्स पूरे तरीके से सप्लाई करता था। तो ये एक सबसे बड़ा कार्टेल है ड्रग्स का। दूसरा जो कार्टेल है वो ये दो कार्टेल है, यहाँ पे ड्रग्स की सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है। और इंडिया की ज्योग्राफिकल लोकेशन ऐसी है कि ये इन दोनों के बीच में फंस गया है, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है कि डायरेक्टली सप्लाई हो रहा है कहाँ से, गोल्डन ट्रायंगल से या गोल्डन क्रिसेंट से। इसके बाद अगर हम बात करें कि नॉर्थ ईस्ट एरिया में इंसर्जेंसी बढ़ रही है या कश्मीर में जो इंसर्जेंसी बढ़ रही है, इसकी वजह से यहाँ पे आर्म्स की डिमांड बहुत ज़्यादा हो रही है, ड्रग्स की डिमांड्स बहुत ज़्यादा हो रही है, फिर लोगों के साथ यहाँ पे एक्सटॉर्शन किया जा रहा है, किडनैपिंग की जा रही है, ये सारी चीज़ें बहुत तेज़ी में यहाँ पे बढ़ गई हैं। तो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम इन रीजन्स में भी ज़्यादा देखने को मिल रहा है। टेररिस्ट अटैक जो इंडिया में हो रहे हैं, टेररिस्ट अटैक का अगर हम एग्जाम्पल लें, जैसे पठानकोट हो गया, उरी हो गया, तो ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं, तो इसमें क्या हो रहा है, अब ये टेररिस्ट अटैक हो रहे हैं तो इनमें एक तो एक्सटर्नल फंडिंग हो रही है, एक्सटर्नल फंडिंग हो रही है तो इसमें ब्लैक पैसा वाइट किया जा रहा है, मनी लॉन्ड्रिंग, इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल किया जा रहा है। दूसरा क्या है, टेररिस्ट फंडिंग कैसे हो रही है कि आप टेररिस्ट लोग जो है पहले ड्रग ट्रैफिकिंग करके इंडिया में ड्रग बेच रहे हैं और फिर उसी पैसे को यूज़ करके क्या कर रहे हैं, टेररिस्ट अटैक कर रहे हैं, ठीक है। तो अब यह हमारे यहाँ पे जो भी ड्रग कंज्यूम करता है वो ये सोचता है कि मैं अपने पैसे से खुद का ड्रग ले रहा हूँ, लेकिन वो ये नहीं समझ रहा है कि आप ऑल ओवर इंडिया को थ्रेट में डाल रहे हो, क्योंकि अल्टीमेट ये पैसा ट्रैफिकिंग का है और ये पैसा किसके पास पहुँचने वाला है, जो हमारे टेररिस्ट लोग हैं उनके पास पहुँचने वाला है। थर्ड क्या है, ये लोग इंडिया में फेक करेंसी सर्कुलेट कराते हैं, उसके माध्यम से भी इनके पास क्या पहुंचता है, पैसा पहुंचता है, ठीक है। तो फेक करेंसी के माध्यम से ये क्या करते हैं, हथियारों को खरीदने की कोशिश करते हैं, ये सारी चीज़ें। और फिर हवाला में भी ये इन्वॉल्व है। तो ये टेररिस्ट अटैक यहाँ पे किस तरीके से कंडक्ट किए जाते हैं। फिर अगर हम बात करें तो इंडिया में बॉम्ब ब्लास्ट है, वो भी हमें कुछ बॉम्ब ब्लास्ट ऐसे हैं जो हमें ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की वजह से देखने को मिले। अब इसको थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा, ये थोड़ी सी बड़ी खिचड़ी यहाँ पे बन रही है। देखो क्या है ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में मैंने क्या बताया कि जनरली टेररिस्ट और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम एक दूसरे से लिंक्ड हैं, ठीक है। तो अगर यहाँ पे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को सही तरीके से चलना है तो इसको टेररिज्म का सपोर्ट करना पड़ेगा। अब यहाँ पे क्या हुआ, जब बाबरी मस्जिद को तोड़ा गया, जब बाबरी मस्जिद को तोड़ा गया, ठीक है, जब बाबरी मस्जिद को तोड़ा गया तो इसके बाद जो गल्फ कंट्रीज हैं, जिनको हम इस्लामिक नेशंस भी बोलते हैं, इनके साइड से प्रेशर आया किसके ऊपर, दाऊद के ऊपर। इनके साइड से प्रेशर आता है दाऊद के ऊपर कि या तो आप इस चीज का बदला लो बाबरी मस्जिद वाले अटैक का, अदरवाइज हम आपके साथ ट्रांजैक्शंस खत्म कर देंगे, जो आपके साथ बिजनेस किया जा रहा है ऑर्गेनाइज्ड क्राइम वाला, इसको हम खत्म कर देंगे, ठीक है। तो जो दाऊद की डी कंपनी बनी हुई है उसके साथ हम यहाँ पे ख़त्म कर लेंगे। तो फिर इसने क्या किया, वहाँ पे बदला लेने के लिए इसने कराया बॉम्बे ब्लास्ट, ठीक है, आरडीएक्स सप्लाई करके बॉम्बे में ब्लास्ट कराए। बॉम्बे में ब्लास्ट हुए, ब्लास्ट का रिजल्ट क्या निकला, कम्युनल वायलेंस, ठीक है। अब बेसिकली यहाँ पे क्या आपने बोला बदला लेना है, लेकिन आप एक चीज़ भूल गए, जब कम्युनल वायलेंस हुआ तो ऐसा नहीं है कि उसमें कोई एक, दोनों साइड के रिलीजन्स के हज़ारों लोगों की डेथ हुई, एक दूसरे ने मर्डर किया, दाऊद आराम से निकल गए, लेकिन परेशान कौन हुआ, ग्राउंड लेवल पर जो पब्लिक है या बेसिकली जो गरीब लोग हैं वो इसमें सबसे ज़्यादा परेशान हुए। तो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम मैंने क्या बोला, लास्ट रिसोर्ट पे वायलेंस, जब यहाँ पे बोला गया कि हम आपसे ट्रेड नहीं करेंगे, जब इनको कमर्शियल बेनिफिट जाते देखा तो उस केस में क्या है, यहाँ पे इन्होंने क्या किया, यहाँ पे इन्होंने बॉम्ब ब्लास्ट स्टार्ट किए, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ और देखी गई, गैंग वॉर। जनरली देखो क्या होता है, जब एक दूसरे में घुसते हैं ये तो भी गैंग वॉर होता है कि एक गैंग दूसरे गैंग का काम छीनने की कोशिश करी एक ये, लेकिन हमारे यहाँ पे एक गैंग वॉर कैसा देखा गया, रिलीजियस लाइन पे भी देखा गया, ठीक है। जब दाऊद ने यहाँ पे ब्लास्ट किए तो क्या हुआ कि यहाँ पे जो गैंगस्टर्स थे वो भी रिलीजियस लाइन पे बट गए, ठीक है। जो गैंगस्टर्स थे वो भी रिलीजियस लाइन पे बट गए। जैसे आपने नाम सुना होगा, एक गैंगस्टर है गणेश गायतोंडे, अरुण गावली, तो ये क्या हो गए, ये हिंदुइज्म को सपोर्ट करने लगे। वहीं पे अबू सलेम हो गया, या फिर आपका दाऊद हो गया, छोटा राजन हो गया, छोटा शकील हो गया, ये क्या होने लगे, ये इस्लाम के फेवर वाले हो गए। तो ये आपस में ही यहाँ पे रिलीजियस लाइन पे बट गए, ठीक है। तो ये और फिर क्या हुआ, इनके बीच में लड़ाइयाँ स्टार्ट हुई, एक दूसरे के जो गैंग मेंबर्स हैं उनको रोड चलते हुए गोलियों से मार रहे हैं, ये सारी चीज़ें कर रहे हैं। तो इसमें क्या हुआ, अब गोली चलती है तो वो देख के थोड़ी ना चल रही है कि किसी को आप किसको मार रहे हो, क्या कर रहे हो। तो रोड पे कोई एक इनोसेंट पर्सन भी जा रहा, वो भी मरा गया। कहीं पे कैफ़े में कोई गैंगस्टर बैठा हुआ है, दूसरी गैंग वाले आए, उनने हैवी फायरिंग की। अब वहाँ पे जो ऐसे लोग बैठे हुए थे जिनका कोई कसूर नहीं था, बैठ के चाय कॉफ़ी पी रहे थे, उनको भी वहाँ पे मारा गया। ये सारी चीज़ें करी गई। तो यहाँ पे गैंग वॉर में भी ये एक सबसे बड़ा नुकसान हुआ कि लोगों को क्या हुआ, यहाँ पे तकलीफ पहुँचाई गई, मारा गया। तो ये आपका था पूरा ऑर्गेनाइज्ड क्राइम। अब ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में अगर हम वे फॉरवर्ड की बात करें कि आगे आप क्या रास्ते ले सकते हो इसको ख़त्म करने के लिए, तो इसको हम कंबाइन देखेंगे जब हम इकोनॉमिक क्राइम्स भी पढ़ेंगे, क्योंकि इकोनॉमिक क्राइम्स भी जो हैं वो बेसिकली सेम नेचर के ही हैं, क्योंकि उसमें भी कमर्शियल बेनिफिट आपका मेन है। तो उनको कल वाली जो हम क्लास करेंगे उसमें हम मनी लॉन्ड्रिंग, फेक करेंसी, ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे। तब हम देखेंगे कि इनसे डील करने के लिए हमें कौन-कौन से स्टेप्स उठाने पड़ेंगे। तो वही सारे स्टेप्स उठाने आपको ऑर्गेनाइज्ड क्राइम से डील करने के लिए। एक strategy जो हमने टेररिज्म में पढ़ी थी वो यहाँ पे भी अपना सकते हैं। सबसे पहला तो क्या है, इंटेलिजेंस गैदरिंग। कि हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं, अब इंटेलिजेंस एजेंसीज ऐसा नहीं है कि बड़े लेवल पे ही काम करती हैं, आई बी रॉ नहीं। आपने सुना होगा पुलिस वालों के भी मुखबिर होते हैं, खबरी होते हैं, उनको भी हर एक चीज़ें पता होती है। तो यहाँ पे ग्राउंड लेवल पे जो पुलिस है उसको अपना इंटेलिजेंस मजबूत करना पड़ेगा, यहाँ पे इंटेलिजेंस गैदरिंग करनी पड़ेगी। अब सपोज पुलिस का जो खबरी है उसने आके बोला कि सर यहाँ पे हवाला का ट्रांजैक्शन चल रहा है, तो सेकंड स्टेप अब पुलिस को क्या करनी है, इन्वेस्टिगेशन करनी है। अब पुलिस को इन्वेस्टिगेशन करनी है, इन्वेस्टिगेशन करी, अब ये अगर पकड़ा गया तो फिर आपको प्रोसिक्यूशन स्टार्ट यहाँ करना है। और ये कैसा होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग। ऐसा नहीं कि सपोज आपने किसी गैंगस्टर को पकड़ लिया, दो साल की सज़ा मिली, छूट गया, वापस से उसने फिर वही एक्टिविटी कर ली। तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग चार्जशीट बननी चाहिए, प्रोसिक्यूशन अच्छा खासा होना चाहिए कि इन फ्यूचर इसको समझ में आए कि अब ये एक्टिविटीज़ फिर से नहीं करनी है, ठीक है।
और फिर क्या है आपको काउंटर स्ट्रेटजीज कि ये अगर बार बार कर रहा है तो उसके लिए आपको कुछ स्ट्रेटजीज डेवलप करनी पड़ेंगी कि किस लिए किस तरीके से इसको बार बार क्राइम करने से रोका जा सके। तो ऐसी काउंटर स्ट्रेटजीज भी पुलिस को डेवलप करनी पड़ेगी या जो हमारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं उनको करनी पड़ेगी। कहीं पे अगर आपको ऐसा दिखता है कि वेपन्स का यूज़ कर रहा है, हथियारों का, तो मुठभेड़ होती है, तो उसमें आप इनको ख़त्म करो क्रिमिनल्स को, ये strategy अपना सकते हो। और इसके लिए आप क्या कर सकते हो, एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि जैसा हमारा नारकोटिक्स ब्यूरो है, ठीक है, नारकोटिक्स ब्यूरो है, तो इस तरीके से छोटी छोटी सेल्स बना दो। आप जो थाने हैं कि नारकोटिक्स का एक दो ऑफिसर्स अलग डील कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग से अलग ऑफिसर। अभी क्या है, ये सारी चीज़ें बड़े लेवल पे हो रही हैं, ठीक है, छोटे क्रिमिनल्स को कोई पकड़ ही नहीं रहा है और छोटे क्रिमिनल्स ही सबसे ज़्यादा काम कर रहे हैं ये सारे, और जो बड़े लोग हैं वो नीचे लेवल पे ही इन छोटे क्रिमिनल्स से करा रहे हैं। तो इस ऑर्गेनाइजेशन को आपको तोड़ना पड़ेगा किसी ना किसी पॉइंट पे जाके। इसके लिए आपको अलग अलग सेल्स बनानी पड़ेंगी, अलग अलग चीज़ों का क्रिएशन करना पड़ेगा। तो ये एक वे ऑफ फॉरवर्ड हो सकता है। बाकी और क्या क्या स्टेप्स लेने हैं वो हम कल वाले लेक्चर में देखेंगे। तो अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं की तो सबसे पहले तो जाके वीडियो लाइक करो, और अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है आपने तो अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन लो। प्लस का सब्सक्रिप्शन जैसे ही आप लोगे तो आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे, नोट्स मिलेंगे आपको पीडीएफ फॉर्मेट में, स्ट्रक्चर्ड क्लासेस हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन जिस भी मोड में आप कन्वीनियंट है उसमें देख सकते हो, टीचर के साथ इंटरेक्शन होगा आपका, लाइव क्लासेस चलेंगी। तो ये सारे बेनिफिट आपको कहाँ मिलते हैं, अनअकैडमी प्लस पे। तो जल्दी से प्लस को ज्वाइन करो। ये मेरा रेफरल कोड है, जैसे ही आप इसको अप्लाई करोगे आपको यहाँ पे इंस्टेंट दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो इस दस परसेंट डिस्काउंट का फ़ायदा उठाओ और इस रेफरल कोड को अप्लाई करो। साथ में जो अब स्पेशल क्लासेस हैं उनको भी अनलॉक करने के लिए आपको एक रेफरल कोड की ज़रूरत पड़ेगी, तो उसमें भी आप इस रेफरल कोड को अप्लाई कर सकते हो। फ्री ऑफ कॉस्ट वो क्लासेस हैं, लेकिन अनलॉक करने के लिए एक रेफरल कोड लगेगा आपको, तो इस रेफरल कोड को यूज़ करें। कोई सी भी क्लास आप देख रहे हो हर जगह ये रेफरल कोड काम आएगा, तो आप इस रेफरल कोड को यूज़ करें। साथ ही आपको इस रेफरल कोड को तो यूज़ करना ही है, और किसी भी कैटेगरी में अगर आप प्लस पे जुड़ना चाह रहे हो, UPSC, state PSC, bank, SSC, उन सारी कैटेगरीज में भी आप इस रेफरल कोड को अप्लाई करें और सब में आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो इस दस परसेंट डिस्काउंट का फ़ायदा उठाएं जो आपको दिया जा रहा है। अनअकैडमी पर जो मेरी क्लासेस चलती है उनकी टाइमिंग्स ये, फिलोसफी ऑप्शनल की क्लास रोज़ सुबह मैं ग्यारह बजे ले रहा हूँ, तो आप इसको देख सकते हैं। अभी एक दो दिन ये बंद रहेगी। एथिक्स की क्लास रोज़ शाम को तीन बजे ले रहा हूँ, अभी भी ये भी स्टार्ट नहीं हुई है, इसकी जगह पे शाम को तीन बजे अभी करंट अफेयर चल रहा है, तो आप में से जिसको भी करंट अफेयर पढ़ना है वो शाम को तीन बजे आके यहाँ पे करंट अफेयर की क्लास ले सकता है।
यूट्यूब पर मेरी क्लासेस चलती रोज़ सुबह 9:45 AM पे। ये प्रीलिम की क्लास है, प्रीलिम से रिलेटेड करंट अफेयर डिस्कस किया जाता है। और शाम को 6 बजे जो अभी आप ये क्लास देख रहे हो ये Internal Security की क्लास है, ये रोज़ शाम को 6 बजे होगी। कहाँ पे? wifistudy UPSC channel पर। तो ये दो क्लासेस आप यहाँ पे देख सकते हो। तो अनअकैडमी प्लस ज्वाइन करो, साथ में wifistudy जो UPSC channel है इसको भी सब्सक्राइब करो ताकि आपको सारी नोटिफिकेशंस मिलती रहें, जो भी हम अपडेट डालते हैं वो आपको मिलता रहे। वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना लाइक करो। अपने जो भी ग्रुप्स हैं व्हाट्सअप, टेलीग्राम, फेसबुक, जहाँ पे भी आप जुड़े हो उन सारे ग्रुप्स में इस वीडियो को शेयर करो, जितना ज़्यादा हो सके उतना शेयर करो। इस लेक्चर को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। एक घंटे का टाइम आपने मुझे दिया, टाइम बहुत कीमती होता है, जो आपने मुझे दिया उसके लिए बहुत बहुत थैंक यू सो मच। तो इस लेक्चर को हम यहीं पे ख़त्म करेंगे। जय हिंद।